आज हम बनाएंगे ब्रेट मलाई रोल उसके लिए सबसे पहले हमें दूद को गारा करना है तो यह मैंने गढ़ाई ले लिए उसमें डाल दिया मैंने थोड़ा सा पानी पानी डालने जा हमारा दूद जो चिपके काने यह मैंने आधर लिटा दूद ले लिया अब हमें चलाते हुए दूद को गारा कर लेंगे तो दूद को आधा होने तक हमें गारा कर लेना है तो देखिए हमारा दूद गारा हो गया है मैंने साइडों का निकालती गई थी चलाते हुए से गारा कर लिया है अब मैंने सारा दूद निकाल लिया ठंडा होने के लिए मैंने फ् कर लेंगे तो मैंने इसमें शकर नहीं डाली क्योंकि हमारे दूद में शकर दी अगर आप थोड़ा जादा मीठा पसंद करते हैं तो इसमें पीसी हुई चीनी मिला सकते हैं यह देखिए अब यह भी ठंडा हो गया अब इस तरह से हम इसके छोटे-छोटे रोल बना लेंगे इसी तरह से हम सारे बना लेंगे अब ले लिए मैंने चार पाज ब्रेट के प्लेप पीस अब हम इसके साइड़ों को कट कर देंगे यह मैंने सारी ब्रेट के पीस कट कर लिए हैं इनके बना लेंगे हम ब्रेट क्रम इने समाल कर रख देंगे अब हम एक पीस को लेंगे बे बेट के अंदर स्टफ कर देंगे, इस तरह से हल्क के हाथ हो उसी से मोल लेंगे घ्रोल तैयार हो जाएगा अब इस पे थोड़ा सा पानी लगा देंगे हमसाइड हों पानी लगा honour कर हलका सदब क्या अच्छे सी चिपक जाए इसी तरह से हम सारे बना लेंगे यह मैंने चार पीस बना के तयार कर लिए हैं अब हमारा दूद भी ठंडा हो गया है अब हम इस पे यह दूद डाल दे लिए जो हमने गाड़ा करके रखा था अच्छे से कवर करते हुए हम सारे में डाल देंगे दूद अब हम थोड़ी इस पे गर्णिशिं कर देंगे इने मेने बादाम ले लिये हैं तो दोaguपीस कर लिये हैं ऐसका यह थोड़ी से गुराग के पत्ते हैंerem अब चैय देखें बन के तैयार हैं हमारे मझारिय ब्रेट मलाई रोल रल यह देखिए कितने अच्छे बना का तैयार है कि निट निट बाइट से